Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter six lines and angle से थ्योरम 6.6 करेंगे। Lines which are parallel to the same line are parallel to each other. Theorem कहती है कि कोई लाइंस जो किसी सेम लाइन के पैरेलल हो वो खुद आपस में भी पैरेलल होती है। यहाँ फिगर देखिए, एल एम एन, ये मैंने तीन लाइंस बना रखी है। गिवन में एल पैरेलल टू एम है, यानी एल लाइन एम के पैरेलल है and N parallel to M, और ये जो एन है ये भी एम के पैरेलल है। तो एल और एन ये दोनों लाइंस किसी सेम लाइन के पैरेलल है और वो सेम लाइन है एम। तो आपको यहाँ ये प्रूफ करना है कि ये जो एल और एन है ना, ये खुद आपस में भी पैरेलल होंगी। चलिए शुरुआत करते हैं। तो ये प्रूफ करने के लिए आपको इसमें कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। Draw transversal A B which intersect these lines. ये जो तीन लाइन आपको दे रखी है ना, इनके बीच में एक आपको एक ट्रांसवर्सल बना लेनी है। तो ये ट्रांसवर्सल इन तीनों लाइंस को यहाँ पे तीन पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करेगी। यहाँ पे कुछ एंगल बना लेते हैं, एंगल वन, ये एंगल टू और ये एंगल थ्री। अब प्रूफ स्टार्ट करते हैं। देखिए हमें दे रखा है कि एल और एम आपस में पैरेलल है, ये गिवन है ना, तो लिखेंगे हम since L parallel to M, क्योंकि एल एम के पैरेलल है तो ये जो वन एंगल है ये टू के बराबर होगा। तो angle one is equal to angle two, क्योंकि ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, ट्रांसवर्सल के सेम साइड पे है और लाइन की सेम पोजीशन पे, ये भी लाइन के नीचे है, ये भी लाइन के नीचे है, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं। जब लाइंस पैरेलल होती हैं तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होते हैं। तो ये हो गया रिजल्ट नंबर वन। मैं यहाँ पे रीजन भी लिख देता हूँ, करस्पॉन्डिंग एंगल्स शॉर्ट में लिख दिया मैंने, और ये मैं वन रख देता हूँ इसका नाम। दूसरी जो चीज हमें गिवन है यहाँ पे वो है एन पैरेलल टू एम। अब एन और एम ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं, तो ये टू और ये जो थ्री एंगल है ये भी करस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए हैं, तो ये बराबर होंगे। तो यहाँ पे सेकंड में सिंस एम या N parallel to M, N M के पैरेलल है, तो ये जो टू और थ्री ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स है ये बराबर होंगे। एंगल टू बराबर होगा एंगल थ्री के। रीजन इसका यही है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, जब लाइंस पैरेलल होती हैं तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होते हैं। रिजल्ट वन और टू से आप देखेंगे कि एंगल वन भी थ्री के बराबर है, यानी ये वाला एंगल जिस पे मैंने डॉट लगाया, और एंगल थ्री भी, ये भी टू के बराबर है, यानी एंगल वन और एंगल थ्री ये दोनों के दोनों एंगल टू के बराबर है, तो ये दोनों खुद भी आपस में बराबर होंगे। तो from one and two, from one and two हम लिख सकते हैं कि angle one is equal to angle three.
अब वन और थ्री ये दोनों के दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल्स भी है। कैसे? देखिए बीच की जो एम लाइन है इसे आप भूल जाइए, सिर्फ एल और एन लाइन पे ध्यान दीजिए और ये ट्रांसवर्सल इन्हें काट रही है। तो यहाँ ये ट्रांसवर्सल के राइट में बन रहा है और नीचे बन रहा है, यहाँ भी ट्रांसवर्सल के राइट में बन रहा है और नीचे बन रहा है, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए हैं। जब करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर हो गए हैं तो जिन लाइनों पे वो बन रहे हैं वो आपस में पैरेलल होंगी, यानी एल एन के पैरेलल हो जाएगा। तो इसमें लिखना जरूर पड़ेगा पहले कि ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। Also these are corresponding angles. ये ऊपर वाले का रिजल्ट मैं थ्री डाल देता हूं और ये फोर डाल देता हूं। तो मैंने थ्री और फोर में ये दिखा दिया कि एंगल वन और एंगल थ्री बराबर हैं, और फोर में ये बता दिया कि क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स जो बराबर होते हैं वो लाइंस पैरेलल होती हैं। तो एल और एन पे बन रहे हैं ये एंगल्स, तो एल और एन भी पैरेलल होंगी। तो therefore L parallel to N, theorem proved. तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।